इन दुनों एक वीडियो सोशल मीडिया पर काफी वाइरल हो रहा है वीडियो में एक ड्राइवर है जो आटो चला रहा है और आटो चलाते चलाते चलते आटो में ही वो आटो का टायर भी बदल दे रहा है जब कोई गाड़ी पंचर हो जाती है तो उस गाड़ी को चलाना काफी मुश्किल होता है टायर बदलना भी मुश्किल होता है लेकिन चलती गाड़ी में ही इस पंचर टायर को बदल लेना ये हैरान करने वाला है वाहरल वीडियो में देखा जा सकता है कि एक शक्स ने चलते आटो का टायर बदल दिया वीडियो लोगों के रोंगटे खड़ा कर रहा है उन्हें हैरान कर रहा है आप देख सकते हैं कि एक शक्स आटो चला रहा है इस बीच उसका आटो का टायर पंचर हो जाता है इसके बाद वो अपने गाड़ी रोकता भी नहीं है उसको एक Angus उठाता है जिससे उसका एक पहिया सरख से उपर उड़ जाता है इसके बाद यह शक्स चलती आटो में ही टायर की Net Board खोलता है टायर को लूज करता है और उसके आटो से निकाल लेता है लक कर लेता है तब तर पीछे से उसके कुछ साथी एक दूसरे आटो में आ रहे होते हैं वो उसको एक fresh टायर पकड़ाते हैं जो टायर उसने अभी आटो से निकाला है जो पंचर या खराब था वो टायर वो अपने साथीं को दे देता है चलती आटो में ही ये सब हो रहा है और उसके बाद उनसे एक fresh टायर लेकर चलती आटो में ही उस टायर को उसकी जगे रिप्लेस भी कर देता है ये सब करते हुए यानि जितनी देर में इस शक्स ने पुराना टायर खोला उसको आटो से अलग करा अपने साथीं से नए टायर लिया पुराना टायर उनको दिया और पिर नए टायर को रिप्लेस करके अपने आटो में लगाया इतने पूरे कारिक्रम के दौरान आटो दो पहियों पही चलता रहता है उसका तीसरा पहिया लगतार हवा में उठा रहता है आटो इस बीच एक सेगेंड के लिए भी रोका नहीं जाता है और ये पूरा कारणामा वुवेक्ती चलती आटो में ही करता है ये वीडियो इन दिनों सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है अलांकि अभी ये पुश्टी नहीं हो पाई है कि ये वीडियो कब का है और कहां का है लेकिन ये जो भी शक्स है इसकी स्किल और इसके इस कारणामे की लोग सोशल मीडिया पर काफी तारिफ कर रहे हैं अरांकि कुछ यूजर्स यह भी कह रहे हैं कि इस तरह से आटो का टायर बदलना चलते आटो में यह ठीक नहीं है सुरक्षत नहीं है वही तमाम यूजर्स ऐसे भी हैं जो कह रहे हैं कि यह कापी ट्रेंड ड्राइवर लग रहा है और इसलिए ये इस तरह का कारणामत चलते हुई गाड़ी में करपा रहा है NBTO Online Report